So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed 2nd year की क्लासेज चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है Creating an inclusive school. इस सब्जेक्ट का आज का हमारा टॉपिक है pratibhashali balak. अब हम बालकों के बारे में पढ़ रहे हैं, विभिन्न प्रकार के कौन-कौन से बालक हमें क्लासरूम में देखने को मिलते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है गिफ्टेड चिल्ड्रन, जो इंटेलिजेंट चिल्ड्रन होते हैं वे कौन होते हैं, उनकी क्या विशेषताएं होती हैं और आपको उन्हें कैसे पढ़ाना है, उनकी शिक्षा की व्यवस्था कैसे होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन के रूप में आता है क्योंकि क्लास में इंटेलिजेंट बच्चे भी होते हैं और आपको पता होना चाहिए कैसे उन्हें पढ़ाते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग में आता है और शॉर्ट में भी आता है। अब इसके बारे में बात करते हैं। pratibhashali balak, इन्हें हम medhavi balak भी बोलते हैं, गिफ्टेड चिल्ड्रन इन्हें हम बोलते हैं, जो इंटेलिजेंट बालक होते हैं। किसी भी क्लासरूम के जो टॉप के इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं वे हमारे pratibhashali balak होते हैं। एक दो, ज़्यादा नहीं, टॉप के एक या दो बच्चा वो इंटेलिजेंट होता है, मेधावी जो टॉप करता है। चश्मा लगाने वाले ये बच्चे जो किसी भी टीचर के क्वेश्चन का आंसर दमादम जल्दी जल्दी देते हैं, टीचर ने क्वेश्चन ख़त्म भी नहीं किया और बच्चे अपना आंसर लिख के तैयार कर लेते हैं, अरे सर ये रहा उत्तर। टीचर बोर्ड पे एक क्वेश्चन लिखता है, एक बच्चा पीछे से खड़ा होकर बोलता है सर जी सात है इसका उत्तर दो। तो वो जो बच्चा है प्रतिभाशाली बच्चा है, इंटेलिजेंट बच्चा है, जल्दी जल्दी ज्ञान प्राप्त कर लेता है, उसकी इंद्रिय ज़्यादा सक्रिय है, सोचने की क्षमता उसमें ज़्यादा है, बुद्धि ज़्यादा है, मतलब इनमें बुद्धि ज़्यादा होती है, इनका जो आईक्यू लेवल होता है वो हाई होता है, इनका आईक्यू लेवल बच्चों का। तो ऐसे जो बच्चे होते हैं क्लासरूम के में pratibhashali balak होते हैं। तो किसी भी क्लासरूम में हमें कई प्रकार के बच्चे देखने को मिलते हैं। एक तो होते हैं मंदबुद्धि बालक, पिछड़े बालक वगैरह वगैरह, ये होते हैं सामान्य बालक। तो मंदबुद्धि बालक और सामान्य बालक से ऊपर जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं वे हमारे pratibhashali balak या medhavi balak की श्रेणी में आते हैं। समझ पाए होंगे, आसान सा टॉपिक है, अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। pratibhashali balak विशिष्ट बालकों की श्रेणी में आते हैं। ये हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था कि विशिष्ट बालक कई प्रकार के होते हैं, उनमें से एक pratibhashali balak भी होता है। pratibhashali balak को अधिसामान्य बालक भी कहते हैं। अधिसामान्य मतलब जो सामान्य से अधिक हो, जिसके पास सामान्य से अधिक ज्ञान हो, अधिक बुद्धि हो। ये वे बालक होते हैं जिनकी बौद्धिक क्षमता सर्वोच्च श्रेणी की होती है। इनकी सीखने की गति सामान्य छात्रों से उच्च होती है। इनका बुद्धि लब्धांक मतलब बुद्धि लब्धि मतलब आईक्यू सामान्य बालकों से अधिक होता है। इनका जो बुद्धि लब्धि होता है वो 110 या उससे अधिक होता है। इस विषय में मनोवैज्ञानिकों के विचारों में मतभेद है। अब देखो, जो सामान्य बालकों का आईक्यू लेवल होता है वो कितना होता है, वो 90 से 110 के बीच होता है, 90 से लेकर 110 से कम, तो ये होता है जनरली सामान्य बालकों का। लेकिन जो 110 या उससे अधिक होते हैं वे हमारे इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, मेधावी बच्चे होते हैं। लेकिन हर मनोवैज्ञानिक ये बात नहीं मानते। कुछ मनोवैज्ञानिक बोलते हैं कि 120 जिसका आईक्यू लेवल है वो मेधावी है, कुछ मनोवैज्ञानिक 140 मानते हैं। तो अलग-अलग मनोवैज्ञानिक अलग-अलग मानते हैं, लेकिन हम कह सकते हैं आम भाषा में कि 110 या उससे अधिक आईक्यू लेवल वाले जो छात्र होते हैं वे मेधावी छात्रों की श्रेणी में आते हैं।
तो इस विषय में मनोवैज्ञानिकों के विचारों में मतभेद है। कुछ मनोवैज्ञानिक कम से कम 120 आईक्यू वाले बच्चे को ही प्रतिभाशाली मानते हैं, वहीं कुछ इनकी बुद्धि कम, बुद्धि लब्धि कम से कम 140 मानते हैं। तो ये है कि 120 है, कुछ मनोवैज्ञानिक मानते हैं कि 120 आईक्यू वाला इंटेलिजेंट है, कुछ 140 वाला इंटेलिजेंट मानते हैं गिफ्टेड मतलब, और कुछ 110 ही मान लेते हैं कि 110 ठीक है चलो। इस प्रकार कहा जा सकता है कि होशियार अथवा अधिक बुद्धि वाले छात्रों को प्रतिभाशाली छात्रों की श्रेणी में रखा जाता है। तो जो ये pratibhashali balak होते हैं ये ज्ञान ग्रहण करने में श्रेष्ठ होते हैं, उच्च योग्यता वाले होते हैं तथा परीक्षा में अधिकतम अंक लाकर सभी को चकित कर देते हैं। इनमें कल्पना शक्ति, तर्क शक्ति, स्मरण शक्ति, सूझ शक्ति अधिक होती है। ये अपने ध्यान को अधिक देर तक केंद्रित कर सकते हैं। कक्षागत शिक्षण में अच्छा प्रदर्शन दिखाने के कारण इनकी गणना उच्च कोटि के छात्रों में होती है। ये बालक इन बालकों की प्रतिभाशीलता के कारण इन्हें सामान्य बालकों के साथ समायोजन करने में कठिनाई होती है और सामान्य कक्षाओं में अध्ययन करने में समस्या होती है। देखो ये इंटेलिजेंट तो होते हैं ये बच्चे, दमादम किसी भी चीज़ को रट लेते हैं, हर क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं, नाइन हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन परसेंट मार्क्स लेकर आ जाते हैं। लेकिन इन बच्चों को भी सामान्य बालकों के साथ समायोजन करने में कठिनाई होती है और सामान्य कक्षाओं में अध्ययन करने में भी इन्हें कठिनाई होती है, क्योंकि ये ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, इनकी बुद्धि ज़्यादा होती है। pratibhashali balak को कक्षागत शिक्षण की प्रक्रिया धीमी गति से आगे बढ़ती हुई प्रतीत होती है, जिस कारण ये सामान्य कक्षा में जल्दी उब जाते हैं। इसलिए शिक्षक को इनकी ओर विशेष ध्यान देना पड़ता है तथा इन्हें अतिरिक्त कार्य देकर व्यस्त रखना पड़ता है। साथ ही शिक्षक को इनके लिए विशेष शिक्षण की व्यवस्था भी करनी पड़ती है। ऐसा न करने पर ये अनचाही राह पर निकल पड़ते हैं। तो क्या हुआ, अगर जो इंटेलिजेंट बच्चा है उसे हम अलग से काम नहीं देंगे या उसके लिए स्पेशल क्लासेज नहीं लेंगे तो वो अनचाही राह पर निकल पड़ेगा कि टीचर उस पर ध्यान नहीं दे रहा, तो उसके दिमाग में जो भी तथ्य आए, चाहे वह गलत हो चाहे वह सही हो, तो वो बच्चा उसी तथ्य के बारे में सोच विचार में लग जाएगा, उसी पर रिसर्च करने लगेगा। अब इनकी डेफिनेशन देख सकते हैं हम pratibhashali balak की, तो परिभाषा, और इस तरह से एक लाइन आप लिख देना। ये लाइन मैं हर इसमें क्लास में नहीं लिखता, ये मैं आपको बाद में बता दूंगा, पेपर में आंसर कैसे लिखना है उस टाइम पर बता दूंगा। बाकी ऐसे लिख सकते हैं आप, कुछ मनोवैज्ञानिकों ने एक्स वाई जेड को निम्न रूप में वर्णित किया है। कोल्सनिक ने क्या कहा है, अच्छी परिभाषा है कोल्सनिक की, वह प्रत्येक बालक जो अपने आयु स्तर के बालकों से किसी योग्यता में अधिक हो और हमारे समाज के लिए नई महत्वपूर्ण then they, pratibhashali balak है। जैसे आइंस्टीन, तो वह बालक जो अपने लेवल के बच्चों से कोई ज़्यादा योग्यता रखता है और समाज के लिए कोई नई चीज़ बना कर दे जो समाज के काम आए, वह pratibhashali balak है। पॉल विटी ने क्या कहा है, pratibhashali balak वह है जो किसी कार्य को करने में निरंतर उच्च स्तर बनाए रखता है। पॉल विटी के अनुसार pratibhashali balak वह है जो किसी कार्य को कर रहा है और निरंतर उच्च स्तर उसका बना हुआ है, उस कार्य को वह अच्छी तरह से कर रहा है, हमेशा उच्च अच्छी तरह से कर रहा है, तो वह pratibhashali balak है।
अब pratibhashali balak की विशेषता या फिर गुण की बात कर लेते हैं, कुछ भी आपके पेपर में है यही बातें आप लिख देना। सबसे पहली बात, इनकी बुद्धि लब्धि सामान्य बालकों से अधिक होती है, 110 या उससे अधिक होती है, वन एक सौ दस प्लस होती है। मतलब ये सामान्यतः दिखने में सामान्य बालकों जैसे ही होते हैं, लेकिन शिक्षण की प्रक्रिया में सामान्य बालकों से आगे निकल जाते हैं। तो जो pratibhashali balak हैं वे दिखने में तो सामान्य बालक ही लगते हैं, क्योंकि उनके हाथ पैर सब ठीक ठाक होते हैं, बात करने का तरीका भी ठीक होता है उनका, लेकिन जब पढ़ने का नंबर आता है तो ये सामान्य बालकों से आगे निकल जाते हैं। ये किसी भी घटना का निरीक्षण जो बारीकी से करते हैं, मतलब किसी भी चीज़ का जो ऑब्जर्वेशन है ये बारीकी से करेंगे, हर चीज़ जाननी चाहेंगे, उसके बारे में टीचर से अजीब अजीब से सवाल पूछेंगे। इनकी सीखने की गति तेज होती है। ये बालक शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ होते हैं, जल्दी थकते नहीं हैं। ये बालक अगर किसी काम में लग गए, पढ़ाई से संबंधित अगर विशेष रूप से वह काम है तो जल्दी नहीं थकेंगे। ऐसा नहीं है कि दो घंटे में ये पढ़कर अपना काम खत्म कर लेंगे, पूरा पूरा दिन पढ़ने में लगा देते हैं ये। इनकी ज्ञानेंद्रियाँ बहुत अधिक तीव्र होती हैं, मतलब ये अपनी इंद्रियों के माध्यम से देखकर, सुनकर या फिर छूकर, पढ़कर ज्ञान जल्दी प्राप्त करते हैं। इनका विकास उत्तम होता है, ये जल्दी बोलना में चलना सीख जाते हैं। तो जो हमारे pratibhashali balak होते हैं उनकी बुद्धि का विकास जल्दी होता है, जिस वजह से इन पे चलना भी जल्दी आता है और बोलना भी जल्दी आता है। इनका दृष्टिकोण वैज्ञानिक होता है, हमेशा चीज़ों को वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखते हैं। टीचर बता रहा है तो सीधा सीधा नहीं रटेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे। इनकी स्मरण शक्ति उच्च होती है, जल्दी कुछ बोलते नहीं है, मतलब ये चीज़ों को लंबे समय तक याद रख कर रख सकते हैं। इन्हें सामान्य कक्षा में सामान्य बालकों के साथ समायोजन करने में समस्या होती है, क्योंकि एक टीचर एक टॉपिक को तीन बार बताता है। यहाँ पर मैं आपको पढ़ाता हूँ, सामान्य बच्चों के अकॉर्डिंग ही पढ़ाता हूँ, और मुझे भी कुछ कमेंट आ जाते हैं, सर आप एक बात को तीन तीन बार बताते हैं, बोर हो जाते हैं आप। तो ये कमेंट आते हैं, हर जगह आते हैं। अगर हम एक बात को तीन बार ना बताएं तो जो सामान्य बच्चा है वो समझ नहीं पाएगा उस बात को, तो उस सामान्य बच्चे को दिक्कत होगी। तो वो जो हम पढ़ाते हैं वो सामान्य बच्चों के अकॉर्डिंग पढ़ाते हैं। तो ये जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं इन्हें क्या होता है, ऐसा लगता है कि सर टाइम वेस्ट कर रहे हैं, एक बार सर ने बताया तो अच्छी बात है, हम समझ गए, अब आगे बढ़े ना, तो समायोजन करने में दिक्कत होती है इन्हें। ये बालक सामान्य बालकों से कम बातें करते हैं, क्योंकि सामान्य बालकों के साथ ही ज़्यादा बातें नहीं कर पाते। सामान्य बालक अपने घर समाज की बातें करते हैं और ये हमेशा पढ़ाई लिखाई की बातें करते हैं, तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं। शिक्षक को इन्हें व्यस्त रखने के लिए अतिरिक्त कार्य देना पड़ता है। टीचर इन्हें कह देता है, अच्छा आप ये पढ़े लिखिए या इन बच्चों की कॉपी चेक कीजिए या बोर्ड पर ये बता दीजिए बच्चों को, एक्स्ट्रा कार्य देते हैं टीचर इन्हें। ये सीखने के लिए हमेशा प्रेरित रहते हैं, अगर कहीं भी इन्हें ज्ञान मिलता है तो वहाँ पर ये खड़े मिलेंगे। ये अपने बड़ों से के साथ आसानी से बातें कर लेते हैं। जो इनके बड़े हैं, मतलब जो pratibhashali balak है वह अपने जो टीचर है, प्रिंसिपल है, या उनसे जो बड़े हैं, ज़्यादा ज्ञान है उनके पास, उनके साथ आसानी से बैठकर बात करेंगे और बड़े बड़े मुद्दे पर बात करते रहते हैं, झिझकते नहीं वे। इनमें कल्पना शक्ति, तर्क शक्ति, स्मरण शक्ति अधिक होती है, मतलब ये वही बात हो जाती है, इनमें जो बौद्धिक गुण है वे ज़्यादा होते हैं।
अब pratibhashali balakों की शिक्षा व्यवस्था आप कैसे करेंगे, ये आता है लॉन्ग क्वेश्चन में। pratibhashali balak kya hai, उनकी शैक्षिक व्यवस्था आप कैसे करेंगे, विस्तृत रूप से समझाइए। ऐसा लॉन्ग क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेगा। इस तरह से आप छोटी सी हेडिंग लिख सकते हैं, विद्यालय में pratibhashali balakों की शिक्षा को निम्न ढंग से प्रोत्साहित किया जा सकता है। ये हेडिंग है, एक एक करके इन्हें एक्सप्लेन करते हैं क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। सबसे पहली हेडिंग है हमारी विशिष्ट कक्षाएं। अब pratibhashali balakों के लिए हमें अलग से कक्षाएं लेनी पड़ती हैं। अगर हमारे पास एक या दो pratibhashali balak है तो उसे टीचर क्या करता है, अपने ऑफिस में बुला लेता है और आसानी से आराम से बैठा कर बता देता है तथ्य जो भी होते हैं, उस बच्चे की जो समस्याएं होती हैं उनका समाधान कर लेता है और एक्स्ट्रा चीज़ें बता देता है। ऐसा होता भी है, टीचर क्लास लेकर जाता है, दो तीन बच्चे उसके साथ साथ हो लेते हैं और ऑफिस में जाकर कई चीज़ें पूछते हैं, तो उसमें वे प्रतिभाशाली भी हो सकते हैं, मंदबुद्धि भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। तो ये विशिष्ट कक्षाएं हैं। pratibhashali balakों के लिए हमें विशिष्ट कक्षाओं की व्यवस्था करनी पड़ती है। pratibhashali balak सामान्य कक्षाओं में ऊब जाते हैं क्योंकि उनके अनुसार उस शिक्षण की गति बहुत धीमी होती है। ये छात्र तथ्यों को जल्दी समझ लेते हैं तथा तुरंत अगला तथ्य या अगला अध्याय पढ़ना चाहते हैं। इसी कारण इनके लिए एक शिक्षक को विशेष कक्षाओं की व्यवस्था करनी पड़ती है। इसके लिए शिक्षक को चाहिए कि वह सामान्य कक्षा के बाद व्यक्तिगत रूप से प्रतिभाशाली छा-, pratibhashali छात्रों को समय दे तथा उनकी समस्याओं का समाधान करे। यह उनकी विशेष योग्यताओं के विकास में अहम योगदान, योगदान देता है। प्रतिभाशाली छात्रों की संख्या अधिक होने पर इनके लिए विशेष शिक्षा की व्यवस्था भी की जा सकती है, लेकिन यह सुझाव व्यवहारिक रूप से संभव नहीं हो पाता क्योंकि इनकी संख्या इतनी नहीं होती। इसके अलावा भी अगर इन बच्चों को हम विशेष शिक्षा प्रदान करेंगे या दूसरे विद्यालय में भेजेंगे तो इन बच्चों में अहम की भावना, एक घमंड आ जाता है कि हम अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं तो जो दूसरे स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं वे कम इंटेलिजेंट है। इस वजह से pratibhashali छात्रों को विशेष शिक्षा में भेजने के लिए ज़्यादा प्रेरित नहीं किया जाता और ऐसा नहीं कहा जाता कि pratibhashali balakों के लिए आप विशेष विद्यालय खोलो। सामान्य विद्यालयों में ही पढ़ने के लिए इन्हें प्रेरित किया जाता है। तो इस कारण इनके लिए विशेष कक्षाओं की ही व्यवस्था की जाती है। तो ये हमारी विशेष कक्षाएं होती हैं। एक pratibhashali balak के लिए हमें विशेष कक्षाएं देनी पड़ेंगी। पाठ्यक्रम में वृद्धि, अब हमें अपने पाठ्यक्रम में भी वृद्धि करनी होगी। इसका आप लिख सकते हैं इंग्लिश में एनरिचमेंट इन Syllabus. ये जो, जो मैं आपको पीडीएफ दूंगा उसमें लिख दूंगा, यहाँ पे मैं लिखना भूल गया हूँ। एनरिचमेंट इन Syllabus या एनरिचमेंट ऑफ Syllabus, कुछ भी लिख सकते हैं आप। प्रतिभावान जो छा-, बालक होते हैं, प्रतिभाशाली जो छात्र होते हैं, उनके लिए हमें जो Syllabus है वो एनरिच बनाना पड़ता है, अच्छा बनाना पड़ता है। ईजी ईजी से टॉपिक हम उसमें नहीं रख सकते, थोड़े हाई लेवल के टॉपिक हमें पढ़ाने पड़ेंगे बच्चों को, तभी अपना जो समय है वो उस टॉपिक को देंगे। अदरवाइज में जल्दी से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे और दूसरे तथ्यों में लग जाएंगे। तो हमें अपना जो Syllabus है वो भी अच्छा करना पड़ता है pratibhashali balakों को, अगर हम ज्ञान प्रदान करना चाहते हैं।
प्रतिभावान बालक अपने पाठ्यक्रम को जल्दी समझ लेते हैं। ये सामान्य बालकों से समझने में कम समय लेते हैं अपने पाठ्यक्रम को। बचा हुआ समय इन्हें किसी और कार्य देकर व्यस्त रखा जाता है इन्हें। अतः इनके लिए पाठ्यक्रम में समृद्धि कर विशेष पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाना चाहिए। ऐसे पाठ्यक्रम में जो pratibhashali balak हैं उनके पाठ्यक्रम में अधिक कठिन टॉपिक और कठिन विषय वस्तु का स्थान दिया जाना चाहिए और अधिक तथ्य होने चाहिए। Syllabus कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा Syllabus होना चाहिए, जिससे ये बालक या फिर इन बालकों की विशेष योग्यताओं का विकास किया जा सके। तो हेलिंगवर्थ एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं, उन्होंने क्या कहा है, pratibhashali balak के लिए अगर आप पाठ्यक्रम बना रहे हैं तो ये टॉपिक उसमें रख सकते हैं। उनकी सभ्यता का ज्ञान उन्हें दे सकते हैं, जीवन गाथाओं का ज्ञान दे सकते हैं, आधुनिक भाषाओं का ज्ञान दे सकते हैं, या कोई विशेष, कोई स्पेशल ट्रेनिंग हम उन्हें दे सकते हैं किसी भी चीज़ की। तो अगर हम पाठ्यक्रम बालक के लिए अब शिक्षा की व्यवस्था कर रहे हैं तो पाठ्यक्रम भी हमें एनरिच करना होगा। व्यक्तिगत ध्यान, पाठ्य जो हमारे विशेष बालक हैं उनका हमें स्पेशली ध्यान रखना पड़ता है, उन पर फोकस करना पड़ता है कि वो क्या कर रहा है, क्या चीज़ पढ़ रहा है, क्या उसकी समस्याएं हैं, क्योंकि अगर हमने उसकी समस्याओं का समाधान नहीं किया तो वो क्लास को डिस्टर्ब कर देगा। इसके अलावा उस समस्या का समाधान वह अपने तरीके से करेगा, टाइम वेस्ट करेगा अपना। तो pratibhashali balak पर हमें ध्यान देना पड़ता है, उसकी समस्याओं का समाधान करना पड़ता है, उसे स्पेशल निर्देश देने पड़ते हैं, अतिरिक्त कार्य देना पड़ता है। अध्यापकों तथा अभिभावकों को pratibhashali बालकों के प्रति व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना चाहिए। इन बालकों को उचित परामर्श तथा उचित निर्देशन देकर उनकी विशेष योग्यताओं का अधिक अधिक विकास करने का प्रयास करना चाहिए। श्रेष्ठ अध्यापक, अगर हम अपने कॉलेज में, अपने स्कूल में अच्छे ट्रेन टीचर नहीं लेकर आएंगे तो वे pratibhashali balak को नहीं पढ़ा पाएंगे, क्योंकि pratibhashali balak ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे उस टीचर को अगले दिन ही भगा देंगे क्लास में से। इस वजह से हमें जो शिक्षकों का चयन करना है वो उसी अनुसार करना है कि हमारे पास pratibhashali balak हैं तो अच्छे शिक्षकों का चयन हमें करना होता है। pratibhashali balak की समस्याएं सामान्य बालकों से उच्च स्तर की होती हैं। ये अपने शिक्षक से ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जिनका उत्तर देना एक सामान्य शिक्षक के लिए कठिन हो जाता है। अतः pratibhashali बालकों को शिक्षा प्रदान करने के लिए श्रेष्ठ शिक्षकों की आवश्यकता होती है। pratibhashali बालकों के लिए ऐसे अध्यापकों को नियुक्त किया जाना चाहिए जिन्हें अपने विषय का अच्छा ज्ञान होने के साथ साथ बालकों के मनोविज्ञान का ज्ञान भी हो। सुयोग्य अध्यापकों के संपर्क में भी pratibhashali balak अपनी योग्यता और अक्षमताओं का अधिकतम विकास कर सकते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं पुस्तकालय की सुविधा, लाइब्रेरी फैसिलिटी। तो अब देखो, pratibhashali balak क्या करते हैं, पढ़ना चाहते हैं और कहीं से उन्हें कुछ ज्ञान मिल जाए तो वे लाइब्रेरी चले जाते हैं और अलग अलग पुस्तकों का अध्ययन करते हैं। इस वजह से हमें लाइब्रेरी की भी सुविधा प्रतिभाशाली छात्रों को प्रदान करनी चाहिए। pratibhashali बालकों में ज्ञान प्राप्ति की इच्छा सामान्य बालकों की तुलना में अधिक होती है। उनकी कक्षा की पुस्तकें पढ़ने के अतिरिक्त और भी उच्च स्तर की पुस्तकें पढ़ने में रुचि होती है। अतः उनकी इस रुचि को पूरा करने के लिए पुस्तकालय की सुविधाएं देना अत्यावश्यक है। पुस्तकालय में छात्र अपनी रुचि के अनुसार पुस्तकों का चयन कर उनका अध्ययन करते हैं, इससे उनकी योग्यताओं में निखार आता है। घर के लिए विशेष गृह कार्य, जो गृह कार्य हम सामान्य बच्चों को दे रहे हैं, pratibhashali बालकों को अच्छा गृह कार्य देते हैं या फिर हम ज़्यादा गृह कार्य देते हैं।
रिच होमवर्क मतलब अच्छा गृह कार्य देना। सामान्य छात्रों को प्रदान किए जाने वाले गृह कार्य को pratibhashali balak विद्यालय में ही पूर्ण कर लेते हैं। अब देखो, सामान्य जो छात्र होते हैं वे तो ब्रेक में खेलते हैं, लेकिन pratibhashali chhatra ब्रेक में हल्का सा टाइम मिलता है अपने होमवर्क को पूरा कर लेते हैं, या फिर वे घर पर जाकर अपने होमवर्क को बड़ी जल्दी पूर्ण कर लेते हैं। इस कारण प्रतिभावान बालकों को घर के लिए विशेष गृह कार्य दिया जाना चाहिए ताकि उनकी प्रतिभा का उचित प्रयोग किया जा सके। इससे उन्हें मानसिक संतोष भी मिलता है और उन्हें अपनी प्रतिभा के उपयोग करने के अवसर भी प्राप्त होते हैं। इसके अलावा एक फ़ायदा और भी होता है इसका कि वे बच्चे जो बुरी गतिविधियाँ हैं, आलतू फालतू की चीज़ें हैं, उनमें नहीं उलझते, अपने काम से ही काम रखते हैं, गृह कार्य में उलझे रहते हैं। सर्वांगीण विकास पर बल, देखो pratibhashali balak इंटेलिजेंट होता है, पढ़ाई में अच्छा होता है, अच्छे नंबर लाता है। इस स्थिति में टीचर उन्हें ऐसे ऐसे काम देते हैं जिससे कि वे जो उनकी पढ़ाई से संबंधित होते हैं। गेम्स, जो बाहर के गेम्स होते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, इनमें ये बालक ज़्यादा रोल नहीं लेते। इस वजह से इन बालकों का सर्वांगीण विकास कहीं ना कहीं पिछड़ जाता है, सिर्फ बौद्धिक विकास ज़्यादा होता है। तो एक शिक्षक को चाहिए कि इन बालकों के ऑल राउंड डेवलपमेंट पर फोकस करे, सर्वांगीण विकास पर फोकस करे। प्रतिभावान बालकों की शिक्षा उनके व्यक्तित्व के सभी पक्षों के विकास पर केंद्रित होने चाहिए, न कि उन्हें सिर्फ किताबी कीड़ा बनाने पर। वही बात है, सिर्फ उन्हें पढ़ाने पढ़ाने पर फोकस मत करो, सर्वांगीण विकास, खेल भी सिखाओ उन्हें, जो इसके अलावा दूसरे जो कंपटीशन वगैरह होते हैं, गेम्स होते हैं, पोस्टर बनाना वगैरह वगैरह, ऐसे जो छोटे छोटे होते हैं हमारे एक्टिविटीज़ क्लासरूम की, उनमें भी उन्हें भाग देना चाहिए। ऐसे बालकों के केवल बौद्धिक विकास या शैक्षणिक विकास पर ही बल नहीं दिया जाना चाहिए, बल्कि उनके संपूर्ण विकास पर बल दिया जाना चाहिए। प्रतिभावान बालकों के सर्वांगीण विकास के लिए अध्यापकों को अत्यधिक परिश्रम की आवश्यकता होती है, अतः इस कार्य के लिए उसे कक्षा और स्कूल में सक्रिय रहना चाहिए। तो मतलब पूरे विकास पर बल दो इन बालकों के, सर्वांगीण पर नहीं, सामाजिक पर भी दो, भाषाई पर भी दो। भाषाई विकास तो पहले वैसे ही भी अच्छा ही कर लेते हैं। जो हमारा विकास है इमोशनल डेवलपमेंट है, उस पर भी इनका बल दो। इस तरह से सर्वांगीण विकास पर हमें बल देना चाहिए। तीव्र गति मतलब इनका प्रमोशन जल्दी करना चाहिए, स्पीड या फिर यहाँ पर आप प्रमोशन भी लिख सकते हैं। जल्दी से इन्हें स्कूल में भेजना चाहिए और जल्दी जल्दी इन, इनकी क्लास हमें पास करनी चाहिए। अगर ये बच्चे जल्दी से किसी कक्षा का ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं तो एक ही साल में इन्हें दो कक्षाएं भी पढ़ा देनी चाहिए, थर्ड फोर्थ। ऐसा होता भी है, जो इंटेलिजेंट बच्चा होता है और छोटी कक्षाओं में होता है तो बच-, जो टीचर होते हैं उस बच्चे का प्रमोशन कर देते हैं, एक क्लास मिस कर देते हैं या फिर हाफ ईयरली एग्जाम के बाद ही उसे अगली क्लास में भेज देते हैं, ऐसा होता भी है। तीव्र गति से तात्पर्य pratibhashali बालकों को प्रारंभ से ही तीव्र गति से शैक्षणिक प्रक्रिया से गुजरना है। मतलब ये बच्चे बचपन से ही शैक्षणिक प्रक्रिया में तीव्र गति से गुजरते हैं।
विद्यालयों में जल्दी प्रवेश दिला दिया जाता है इन्हें और तीव्र गति से विद्यालय शिक्षा समाप्त करके बालकों की प्रतिभा का विकास किया जा सकता है। एक वर्ष में एक से अधिक बार कक्षा उन्नति के द्वारा ऐसे बालकों की शैक्षिक गति को तीव्रता प्रदान की जा सकती है। मतलब एक वर्ष में एक बार कक्षा की उन्नति होती है, एक कक्षा पास करता है बच्चा, लेकिन एक से अधिक बार इन्हें हम दो कक्षाएं पास करा सकते हैं एक साल में। इससे इनकी जो सीखने गति है उसे तीव्रता मिलेगी। इससे ये बालक उन छात्रों के साथ पहुंच जाते हैं जिनका बौद्धिक लेवल इनके बराबर होता है। लेकिन कई कई मनोवैज्ञानिक इसे गलत मानते हैं, क्योंकि अगर इस बच्चे को हम अगली कक्षा में भेज देंगे तो वो जो एज है या समझ है बड़े बच्चों के समान उसकी नहीं होती, क्योंकि ऐसा करने पर बालक उस कक्षा में पहुंच जाते हैं जिसमें अन्य विद्यार्थी शारीरिक व सामाजिक रूप से अधिक विकसित होते हैं। इससे इन बालकों पर विपरीत प्रभाव भी पड़ने की संभावना होती है। तो ये होता है तीव्र गति। बच्चों को इस इन ऐसे बच्चों को हमें स्पीड से स्कूल में भेजना चाहिए और स्पीड से जल्दी जल्दी क्लासेस पास करा देनी चाहिए। बुरी सामाजिक आदतों से रोकना, देखो अगर pratibhashali balak है उसे हम बिजी नहीं रखेंगे तो उसके दिमाग में कोई भी बात आ सकती है, मूवी वगैरह देखता रहता है, कुछ भी चीज़ उसके दिमाग में फंस सकती है और वो उस चीज़ को ही लेकर आगे बढ़ेगा। वो बात गलत भी हो सकती है, इससे में गलत सामाजिक आदतें भी पकड़ सकते हैं। Hashtag Osama bin Laden intelligent था, गलत सामाजिक आदत में पड़ गया और बम फोड़ दिया उसने, तो ये आप ये कह सकते हैं। प्रतिभाशाली छात्रों में सृजनात्मकता का गुण भी होता है। यदि प्रतिभावान बालकों की सृजनात्मक शक्ति का उचित प्रयोग नहीं किया जाता तो वे समाज विरोधी गतिविधियों में सम्मिलित हो सकते हैं। अतः अध्यापक को चाहिए कि उनकी शिक्षा इस प्रकार की होनी चाहिए जिससे वह सामाजिक बुराइयों से दूर रह सके। उत्तरदायित्व का कार्य, देखो जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं उनमें लीडरशिप की क्वालिटी होती है, वे लीडर बनना चाहते हैं, मॉनिटर बनना चाहते हैं, अगर कोई टीम बनाई जाती है तो उसका लीडर बनना चाहते हैं। ये जो हमारे डस्टर होते हैं, चौक होता है स्कूल में होता है ना, जो टीचर होता है वो चौक दे देता है, डस्टर दे देता है, तो वो इंटेलिजेंट बच्चा उन्हें रखना चाहता है, मतलब वो लीडर बनना चाहता है, अपना रोल लेना चाहता है हर चीज़ में। इस वजह से एक टीचर को चाहिए कि वह उस बच्चे की उस बच्चे के लिए ऐसा ही माहौल तैयार करे जिसमें वह लीडरशिप क्वालिटी अपनी दिखा सके। प्रतिभावान छात्रों में नेतृत्व का गुण भी पाया जाता है, अतः उनमें नेतृत्व के विकास के लिए भी उन्हें कुछ कार्य सौंपे जाने चाहिए, जैसे कि ऐसे विद्यार्थियों को कक्षा का मॉनिटर बना दिया जाना चाहिए। इससे अतिरिक्त विभिन्न प्रोजेक्ट, क्लब, सभाओं, टीमों का नेता बनाया जा सकता है। इस प्रकार की क्रिया से उनमें उत्तरदायित्व को निभाने की कला और उत्तरदायित्व का भाग उठाना सीख जाते हैं और उनके जो ये है गुण है इसका भी विकास होता है। नेक्स्ट है हमारा पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन, organisation of co curricular activities. अब देखो हमें विद्यालय में पाठ्य सहगामी क्रियाएं, को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी करानी चाहिए अपने। ये हमारा जो होता है पोस्टर बनाना, अंताक्षरी खेलना, इसके लिए प्रोजेक्ट बनाना या हल्के फुल्के गेम करा देते हैं हम। क्लासरूम में ही हम डिवाइड कर देते हैं क्लासरूम को और कोई एक छोटा सा गेम खिला सकते हैं। तो ये जो हमारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनमें भी उनका भी हमें आयोजन अपने स्कूल में कराना चाहिए और pratibhashali बालकों को उनमें पार्टिसिपेट करने के लिए प्रेरित करना चाहिए।
इन बालकों की रुचियों में विविधता देखने को मिलती है। इनकी तुष्टि केवल अध्ययन के द्वारा नहीं की जा सकती। अतः अध्यापक को चाहिए कि वे इनकी अभिरुचियों की तुष्टि करने के लिए विभिन्न प्रकार की पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन कराएं, जैसे खेल, ऐतिहासिक भ्रमण, वाद विवाद, प्रतियोगिताएं, नाटक, एनसीसी, एनएसएस, स्काउटिंग प्रोजेक्ट, श्रमदान आदि। तो ये चीज़ एक शिक्षक को अपने स्कूल में करानी चाहिए। खेल, गेम्स होने चाहिए, ऐतिहासिक भ्रमण, मतलब एक शिक्षक को अपने क्लासरूम को लेकर बाहर भी जाना चाहिए कहीं घूमने के लिए, जैसे कि किसी ऐतिहासिक स्थान पर। वाद विवाद, प्रतियोगिताएं होनी चाहिए, नाटक होने चाहिए क्लासरूम में, एनसीसी, एनएसएस, स्काउटिंग, इनको तो आप जानते ही हैं। प्रोजेक्ट, कोई प्रोजेक्ट कार्य देने करने के लिए इन्हें देना चाहिए। श्रमदान, कभी कभी गरीबों की हेल्प करने संबंधी कुछ हम काम करते हैं स्कूल में कि जाओ सबको पानी पिलाओ रास्ते पर खड़े होकर, तो ऐसे श्रमदान वाले काम भी इनसे कराने चाहिए। लास्ट पॉइंट है हमारा छात्रवृत्तियों की व्यवस्था, प्रोविजन ऑफ स्कॉलरशिप से। अब देखो ये जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं ये ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं, कर, जो ऐसे ऐसे कोर्स करना चाहते हैं जिनके करने में काफ़ी खर्चा आता है, लेकिन इनकी घर की हालत इतनी अच्छी नहीं होती, जो घर की आर्थिक स्थिति होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती कि इनके मम्मी पापा माता पिता अफोर्ड कर सकें उस कोर्स को। इस वजह से हमें इनके लिए छात्रवृत्तियों की भी व्यवस्था करनी चाहिए। अगर हम छात्रवृत्तियों की व्यवस्था करेंगे तो ये बच्चे अपने मन मुताबिक अच्छा कोर्स कर सकते हैं और देश के विकास में अपना योगदान देंगे। ये बालक बड़े होकर देश के विकास में अपना सहयोग देते हैं। कभी कभी इन बालकों की आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं होती है कि ये अपनी शिक्षा को निरंतर जारी रख सकें। इससे देश के विकास पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। इस कारण सरकार को pratibhashali balak के लिए अलग से छात्रवृत्ति की घोषणा करनी चाहिए तथा समय समय पर उसका वितरण भी किया जाना चाहिए। जो आपका नवोदय विद्यालय है, नवोदय विद्यालय को तो आप जानते होंगे, नवोदय विद्यालय समिति एनवीएस जिसको बोलते हैं। नवोदय विद्यालय में इंटेलिजेंट बच्चों को फ्री पढ़ाया जाता है। वो यही बात है, इंटेलिजेंट बच्चे हमने अलग से ले लिए और उनको हम बिना फीस के पढ़ा रहे हैं। छात्रवृत्ति एक तरह से उन्हें छात्रवृत्ति ही प्रदान कर रहे हैं। तो ये हमारा इंटेलिजेंट बच्चा था, pratibhashali balak, गिफ्टेड चिल्ड्रन जिसे हम बोलते हैं। आसान सा टॉपिक है, आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं क्योंकि आपके आसपास कोई ना कोई pratibhashali balak होता ही है, उसको ऑब्जर्व कीजिए और उसके बारे में पेपर में लिख दीजिए, आपको नंबर मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने b.ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। b.ed की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए सभी सब्जेक्ट की आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.